Barrackpore से बीजेपी उम्मीदवार हमारे साथ हैं और सबसे बड़ी बात कि अर्जुन सिंह यहाँ पर कोर्ट में आए हुए हैं। आप आज चुनाव प्रचार के बीच में कोर्ट में यहाँ घूम रहे हैं,
हमारा रोज़ का काम अभी ममता बनर्जी के ऐसा हमारे ऊपर आशीर्वाद है कि हर रोज़ 2-3 मामला करते रहती हैं, तो हर रोज़ मुझे कोर्ट में आके बेल लेते रहना पड़ता है। माने गणतंत्र कहाँ चला गया है ये बंगाल में खोजने से भी नहीं मिलेगा।
तो ये सब केस पहले का है या फिर ममता के साथ छोड़ने के बाद से शुरू हुआ है?
बस उसके बाद से 19-24 दिन हुआ छोड़े हुए और 19 तो मामला किया गया अभी तक।
मतलब बीजेपी ज्वाइन करते ही आपका मामला चलना शुरू हो गया।
मामला नया नया मामला 19 हो चुका है।
अच्छा,
रोज का रोज उनका काम है कि एक एक समय धरिए 1:30 में 4 थाने में मामला होता है।
मतलब चुनाव प्रचार के साथ एक बार दिन में एक बार कोर्ट का चक्कर आपका लग ही रहा है।
ये भी एक प्रचार, इस बहाने हजारों लोग से यहाँ मुलाकात होती है, क्योंकि सारे लोग तो त्रस्त लोग ही आते हैं सरकार से। सरकार से जितने त्रस्त हैं वो कोर्ट आते हैं कि भाई वहाँ से कुछ रिहाई मिले, इसी बहाने उनसे मुलाकात भी हो जा रही है।
इस बार बैरकपुर में चुनाव जो हो रहा है उसमें क्या मुद्दा है, सबसे बड़ा मुद्दा है? क्योंकि आप कभी कहा जाता था कि जो Dinesh Trivedi हैं वो नामांकन करते थे, चुनाव आप लड़ते थे, लेकिन अब आप सामने हो, क्यों?
ये Dinesh Trivedi एक अपने आप में सबसे बड़ा मुद्दा है कि ये आकाश में हमेशा उड़ते रहते थे और इनको धरती से कोई मतलब नहीं। 10 साल में ये 2 बार मंत्री रहे हैं, एक रेल मंत्री रहे हैं और एक MOS health रहे हैं। रेल मंत्री होने के बावजूद एक आदमी का इन्होंने नौकरी नहीं दिया। MOS health होने के बावजूद उन्होंने एक हेल्थ सेंटर तक नहीं बनवाया इस क्षेत्र में। दूसरी बात है कि एक प्रोजेक्ट उन्होंने आज तक रेलवे का नहीं बनाया। ममता बनर्जी के तरह ही इन्होंने 34 प्रोजेक्ट, जब ममता बनर्जी रेल मंत्री थे तो 34 प्रोजेक्ट अप्रूव कर दिए कागज कलम में, सिर्फ बोलने के लिए, माने पेपर में नहीं, मुंह से बोलने के लिए उन्होंने 34 प्रोजेक्ट अप्रूव किया था।
पहले अप्रूव कर दिया।
आज तक वो कुछ नहीं हुआ।
अभी मैं Dinesh Trivedi से मिला अभी, उन्होंने साहब को कहा कि गोली चला रहे हैं वो, अर्जुन सिंह कार्यकर्ताओं पे गोली चला रहे हैं, अपने खुद गोली चला रहे हैं।
अब उतना बड़ा बेवकूफ़ आदमी या तो वो है, मैं तो नहीं हूँ कि मैं इस तरह से काम करने जाऊँगा, मुझे गोली चलाने की ज़रूरत पड़ेगी। ऐसा दिन खराब मेरा नहीं हुआ है।
तो आपको लगता है कि ये चुनाव जो है, जो मुकाबला कहीं ना कहीं आप आकाश पुत्र की बात कर रहे हैं और लोग कह रहे हैं कि इधर से धरती पुत्र वर्सेस आकाश पुत्र, इस लड़ाई को आप जीत पाओगे, ममता को हरा पाओगे? यहाँ पे
देखिए, ममता बनर्जी की जो कैंडिडेट हैं वो निश्चित तौर पर 3 नंबर में है।
मुकाबला किससे है बीजेपी आप?
मुकाबला या तो कांग्रेस या तो CPM, 3 number में ममता बनर्जी है यहाँ बैरकपुर के लिए, इतना आप निश्चित जान जाइएगा। लड़ाई 80-20 की है, 20 में सब हैं। अब उसमें कौन एक तो 11% हो जाए, कौन 9% हो जाए, ये बात की बात है।
तो मतलब आप मैदान पे उतरे हैं पूरे दम के साथ।
पूरा दम के साथ हम जहाँ भी रहते हैं दम के साथ। और पहले तो मुख्यमंत्री के साथ है, प्रधानमंत्री के साथ हैं, तो थोड़ा दम तो और बढ़ेगा ही।
चलिए देखिए, बहुत बड़ी बात है कि पहले मुख्यमंत्री ममता के साथ थे, अब पार्टी छोड़ के बीजेपी ज्वाइन कर ली है और अब प्रधानमंत्री के साथ है और इसी जोश के साथ चुनावी मैदान में बैरकपुर, जो कि पिछले 3 बार से लगातार टीएमसी का गढ़ रहा है और उस गढ़ के पीछे कहीं ना कहीं अर्जुन सिंह का भी हाथ था क्योंकि उस गढ़ को बनाने में, लेकिन अब अर्जुन सिंह उस गढ़ को हिलाने में लगे हुए हैं। तो उम्मीद है कि एक कड़ा मुकाबला, एक दिलचस्प मुकाबला देखने को यहाँ पर ज़रूर मिलेगा बैरकपुर में।